हेलो स्टूडेंट्स, कल की डेट में जो है उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय हल्द्वानी ने जो है एक न्यू नोटिफिकेशन निकाला हुआ है। तो ये जो नोटिफिकेशन है ये पीएचडी से रिलेटेड है। तो यहाँ पे देख सकते हैं जो दिनांक पाँच दस दो हज़ार तेईस को ये नोटिफिकेशन जो ऑफिशियल वेबसाइट है Uttarakhand Open University की, उनकी वेबसाइट पे जो है ये अनाउंस किया गया है। तो ये जो नोटिफिकेशन है इसमें जो है बताया गया है कि जो अभी एक अक्टूबर 2023 को जो है जो पीएचडी प्रवेश परीक्षा के लिए जो 21 विषयों में जो एग्ज़ाम हुए थे उसकी जो उत्तर कुंजियों को जो है विश्वविद्यालय की वेबसाइट पर जो है अनाउंस कर दिया गया है। तो अभी जो आप लोगों के पीएचडी का एक अक्टूबर 2023 को एग्ज़ाम हुआ था, जो आपके 21 सब्जेक्ट थे, जिसमें जिस भी स्टूडेंट्स ने जिसमें भी एडमिशन के लिए अप्लाई किया होगा, तो पहले आपका जो है एग्ज़ाम था, तो उसके जो आंसर की हैं वो आपकी जो है यूनिवर्सिटी ने अनाउंस कर दी है। तो आगे वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप लोग जो है जो आंसर की है उसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो सबसे पहले अगर आप लोगों को लगता है कि आ, किसी क्वेश्चन का गलत आंसर आपको जो है यूनिवर्सिटी ने आ, जो आंसर की है उसमें बताया हुआ है, तो आप लोग जो है जो ऑफिशियल वेबसाइट है उसको पहले आपको ओपन करना होगा। और ओपन करने के बाद दोस्तों अगर आपको लग रहा है कि आ, कोई भी आपका जो आंसर है जो यूनिवर्सिटी ने अनाउंस किया है वो रॉन्ग है, तो जो आ, मेल आईडी यहाँ पे आपको दी गई है आप इस पे जो है मेल कर सकते हैं। बट अगर आप मेल करते हैं तो जो आंसर आपको जो राइट आंसर है उसकी जो फ़ोटो है वो आपको जो है आ, मेल में अटैच करके भेजनी होगी। यहाँ पे जो है निर्देश दिए गए हैं, ये एक बार आप ध्यानपूर्वक पढ़ लीजिएगा। और अभी जो है जो ऑफिशियल वेबसाइट है Uttarakhand Open University की, मैं आप लोगों को वहाँ पे लेके चलता हूँ और वहाँ पे जाके आप लोग जो है मैं आपको बताऊँगा कि आ, कैसे आप लोगों ने अगर जो है जो 21 सब्जेक्ट थे, अगर आपने इक्कीस में से अगर कोई सा भी आपका सब्जेक्ट था जिसका आपने एग्ज़ाम दिया हुआ है, तो कैसे आप लोग जो है उसकी जो आंसर की है उसको डाउनलोड करेंगे। तो चलिए सबसे पहले जो uou की जो ऑफिशियल वेबसाइट है उस पर चलते हैं अब। और अभी जो हूँ मैं Uttarakhand Open University की जो ऑफिशियल वेबसाइट है उस पर हूँ। तो आप लोग भी जो है ऑफिशियल वेबसाइट जब ओपन करेंगे तो कुछ इस प्रकार से आपके सामने शो हो जाएगा। तो आप लोगों को थोड़ा जो है स्क्रॉल अप कर लेना है। स्क्रॉल अप करने के बाद यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा एक, यहाँ पे अनाउंसमेंट्स में कि Answer key for PhD entrance 2023। तो जो आपके भी एग्ज़ाम हुए उनके जो आंसर की हैं आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो जो नेक्स्ट स्टेप है, जो आपकी जो आंसर की है, जो आपके सब्जेक्ट हैं वो आपको जो है शो होने लगेंगे। तो यहाँ पे जो है जो आपका सब्जेक्ट होगा, जो जिसका भी आपने जो है एग्ज़ाम दिया है, आप उस सब्जेक्ट को सेलेक्ट करके जो है उसकी पीडीएफ जो है डाउनलोड कर सकते हैं। तो अभी मैं आप लोगों को जो है जो आगे ओपन होके यहाँ पे दिखाता हूँ। और जैसे ही आप लोग जो है answer key for PhD entrance 2023 पे क्लिक करेंगे तो उसके बाद जो पीडीएफ है वो आपके सामने कुछ इस प्रकार से शो हो जाएंगी। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि सभी स्टूडेंट्स को जो नोटिस है वो डाउनलोड करना है, चाहे आपने Botany का जो है एग्ज़ाम दिया है, चाहे कॉमर्स का दिया है, चाहे इकोनॉमिक्स का दिया है, चाहे इंग्लिश का दिया हुआ है। और सभी लोगों के लिए कंपलसरी है कि वो नोटिस जो है एक बार डाउनलोड करें और उसको जो है पढ़ें। तो सबसे पहले आप लोगों को जो है नोटिस पे क्लिक करना है। जैसे ही आप नोटिस पे क्लिक करेंगे तो जो नोटिस की जो फाइल है वो आपके फ़ोन में डाउनलोड हो जाएगी। उसके बाद जो आपके सब्जेक्ट हैं जिसका भी आपने एग्ज़ाम दिया हुआ है, तो आप यहाँ से जो सब्जेक्ट है उनको सिलेक्ट कर सकते हैं। जैसे ही आप सब्जेक्ट पे क्लिक करेंगे तो जो आ, उनके आंसर की है वो आपके फ़ोन में डाउनलोड हो जाएंगे और आप जो है जो आंसर है वो देख सकते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं जो आपके टोटल ट्वेंटी वन सब्जेक्ट हैं जिनका एग्ज़ाम हुआ है पीएचडी के लिए, तो उन सभी की जो आंसर की है आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। तो सभी लोग जो है जो आपको प्रोसेस बताई गई है उस प्रोसेस को फॉलो कीजिएगा। और आप लोगों के लिए जो है एक WhatsApp Group भी बनाया गया है, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक शेयर कर दूंगा आप लोगों के लिए, तो आप लोग जो है WhatsApp Group को भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो थोड़ी भी हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक करके जाइएगा, और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन कॉल पे प्रेस करना मत भूलिएगा। तो चलिए दोस्तों, bye bye and have a good day.